Hey, the word of the day is haywire. It means when things go out of control we call it haywire. In a simple language, जब चीज़ें आपके हाथ से निकल जाती है, out of control हो जाती है, बिगड़ जाती है, तब उसे haywire कहा जाता है। बट इसमें ये जो वायर है ना, इसका प्रोनाउंसिएशन इस तरीके से नहीं होता है, इसे बोलते हैं haywire. आर ई को हम प्रोनाउंस नहीं करते हैं, haywire. नेक्स्ट थिंग, ये एक informal word है। It means ये इसका रियल मीनिंग नहीं है जो मैं आपको बता रहा हूँ out of control, बट ये इस कॉन्टेक्स्ट में यूज़ होता है। informal आप इस तरीके से ले सकते हैं, जैसे I do not know, जो नेक्स्ट फ्रेज मैं बताऊंगा आप क्या यूज़ होता है या नहीं होता, बट जैसे अगर आप इंदौर से बिलोंग करते हो तो आपने ये चीज़ ज़रूर सुनी होगी कि अगर कोई भी चीज़ ख़राब हो जाती है ना, बिगड़ जाती है, तो यहाँ पर लोग इस तरीके से बोलते हैं, अरे यार भाई चोट हो गई। अगर गाड़ी भी पंचर हो जाएगी बोलेंगे यार एक चोट हो गई, गाड़ी पंचर हो गई। यहाँ पे किसी को चोट लगी नहीं है, बट इस कॉन्टेक्स्ट में इसे यूज़ किया जाता है। सिमिलरली haywire को भी आउट ऑफ, जैसे कोई चीज़ जब out of control हो गई तो उस कॉन्टेक्स्ट में यूज़ किया जाता है। इसका जो रियल मीनिंग है मैं एंड में बताऊंगा, पहले कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। जैसे सपोज करो मेरी हेल्थ बहुत ख़राब हो रही है, by the way it is not, है ना, बट अगर हो रही है तो मैं इसे बोलूँगा like my health has gone haywire, मतलब मेरी जो हेल्थ है वो out of control हो गई है। नेक्स्ट सेंटेंस, जैसे जब भी वो उसे देखता है, his heart beat goes haywire, means उसकी हार्ट बीट जो है वो out of control हो जाती है। अगर कहीं पे दंगे होते हैं तो हम बोलेंगे यार the situation will go haywire, means situation जो है out of control हो जाएगी, haywire हो जाएगी। ये जो वर्ड है haywire, इसे नॉर्मली मैक्सिमम टाइम हम गो के साथ ही यूज़ करते हैं, गो वेंट और गोन के साथ। नाउ अब इसका रियल मीनिंग देखो, haywire के अंदर जो सबसे पहले हे है ना, ये जो सूखी घास रहती है ना, उसे हे बोला जाता है, जो जानवर को खिलाने में यूज़ होती है ना। उसको जब इकट्ठा करके जो बांधने के लिए जो वायर यूज़ होता है ना, उसे haywire कहते हैं। बट उसकी स्प्रिंगी अनप्रेडिक्टेबिलिटी के कारण कि वो कितना खिंचा सकता है वो पता नहीं चलता, वो उसको बांधते आते खींच खींच के बहुत ज़्यादा उसको टाइट कर देते हैं इस तरीके से। तो उसकी वो स्प्रिंगी अनप्रेडिक्टेबिलिटी के कारण ये इस कॉन्टेक्स्ट में भी यूज़ होने लगा कि जब चीज़ें out of control हो जाती तब haywire यूज़ करते हैं। सो I hope आपको ये वर्ड क्लियर होगा। Thank you very much, love and respect.